नमस्कार प्यारे मित्रों आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत अभिनन्दन है और इश्वर से आप सभी के लिए कामना प्रात्ना है खुशियां सदेव आपके जीवन में बनी रहें और आपका हर काम पुरा हुई सी शुभ कामना के साथ हम लेकर हाजिर हैं फिर से आपके सफ़नों का पहिनाव चलिए मित्रों चानते हैं आज के इस वीडियो में सुपन में अगर आपने देखा है मंत्र तो इसका क्या अर्थ है दूस्तों मंत्र बोलना या देखना सुनना दूस्तों ये सफ़ना आपके लिए आने वाले जीवन में सांती प्राप्ति का सोचक माना जाता है यह एक दूलम सपना है अपने जीवन में हर कोई काम इसलिए करता है उसे सांती मिले और यदि आप कामाहुल आपके घर में या आपके ऑफिस में या अन्नत्र कहीं खराब है तो जो ठीक होगा और आपके मन को शांती यह सपना एक शुख उत्तमकारी माना जाता है यह सपने को देखने की बाद आपको अपने इश्ट देव का नाम देवी देवता का नाम जरूर कम से कम 108 बार लेना चाहिए दोस्तों इससे आपका शुख मंगल और कल्यान होगा तुमित्रों आज का वीडियो फूरा होता है और हम फिर से आपके सपनों का फर लेकर हाजिर होंगे और सपनों का कुछ ना कुछ संकीत होता है जो कि हमारे जीवन से जुड़े होते हैं और उनकी सूचना हम आप सभी तक लगातार पहुँचाते हैं तुमित्रों फिर से मिलते हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए बने र साथ नवसकार बहुत बहुत धन्यवाद